वेलकम बच्चों। लेक्चर छः तक मैंने क्या है इलेक्ट्रिसिटी में ख़त्म कर दिया था। <clears throat> आज का जो लेक्चर है सातवां लेक्चर है। आज के लेक्चर में बेटा कॉम्बिनेशन ऑफ कैपेसिटर <clears throat> और रजिस्टर हम लोग पढ़ा जाएगा कि किस तरह से रजिस्टर और कैपेसिटर का कॉम्बिनेशन है, इसको हम लोग जानेंगे। Combination of resistor and capacitor, इसको हम लोग जानेंगे। तो चलिए आइए देखते हैं कॉम्बिनेशन ऑफ कैपेसिटर और रजिस्टर। सीरीज कॉम्बिनेशन और पैरेलल कॉम्बिनेशन में बता दिया था हमने। तो छोटे-छोटे कुछ बातों को देख लेते हैं कि कैसे क्या करेंगे। तो इसमें कुछ पार्ट्स हैं, उस पार्ट्स को मैं आपको बता रहा हूं, चार पांच पार्ट में मैंने ब्रेक किया है, उसी को मैं बता रहा हूं। तो पहला देखिए, जिन दो पॉइंट के बीच में कोई कैपेसिटर या रजिस्टर नहीं होता है उनको हम उन पॉइंटों को आपस में जोड़ देते हैं, यानी जोड़ दो मेथड। यानी पहला क्या है, जोड़ दो मेथड है। जोड़ दो मेथड का मतलब क्या होगा, ये देखिए, जोड़ दो मेथड, जोड़ दो मेथड यानी क्या कहने का मतलब है, जिन दो पॉइंट के बीच में कोई कैपेसिटर या रजिस्टर ना हो उनको आपस में हम ज्वाइंट कर देते हैं। ठीक है भाई, क्या कह रहा है, जिन दो पॉइंट के बीच में कोई कैपेसिटर या रजिस्टर ना हो उनको आपस में ज्वाइंट कर देते हैं। देखिए क्या कहने का मतलब है, जैसे देखो, हाँ अगर वैसे आप लोग सम-, समझ लेते हैं सीरीज और पैरेलल तब तो कोई बात ही नहीं है। ये देखिए ऐसे दिया है, ऐसे दिया है, ये ए पॉइंट दिया है, ये बी पॉइंट दिया है। <laughs> करा कि ए और बी के बीच का इक्विवेलेंट आप बताइए। भाई ए और बी के बीच का आपको क्या बताना है, इक्विवेलेंट बताना है बच्चों, ध्यान देना। ये ए दिया है, ये बी दिया है, इनके बीच इक्विवेलेंट बताना है। तो बच्चों ये देखो, क्या इसके और इसके बीच में कोई कैपेसिटर या रजिस्टर है? देखिए क्या इसके और इसके बीच में कोई कैपेसिटर या रजिस्टर है? तो आप कहेंगे कि नहीं। तो जब इनके बीच में कोई कैपेसिटर या रजिस्टर नहीं है तो इसका मतलब ये वाला जो है वो यहीं से क्या है, निकला हुआ है। इसका मतलब इस पॉइंट का और इस पॉइंट का एक ही जगह से ओरिजिन है। तो इसको आप अगर बनाएंगे तो इस प्रकार से बनेगा। देखिए ये यहाँ पे आके मिला देते हैं, ये यहाँ पे आके मिला देते हैं, तो ये देखिए इस प्रकार से बनेगा। ये एक कैपेसिटर हो गया, एक कैपेसिटर ऐसे हो गया, एक कैपेसिटर ऐसे हो गया। तो ये बताइए क्या तीन कैपेसिटर हो गया कि नहीं? और ये देखिए तीनों आपस में पैरेलल हो गया। तीनों आपस में पैरेलल होने का मतलब सी पी इक्वल टू कितना हो गया, ये थ्री सी हो गया। ये देखिए सी पी इक्वल टू कितना हो गया, थ्री सी हो गया। ये तीनों आपस में पैरेलल हो गया और पैरेलल होने का मतलब सी पी इक्वल टू क्या हो गया, थ्री सी हो गया। ठीक है, अब ऐसा ही मान लीजिए दूसरा क्वेश्चन एक देखते हैं। ये देखिए आराम से ध्यान से, क्या है इनका मतलब, एक एक बात को ध्यान दीजिएगा कैसे कैसे हैं ये, ठीक है ना। एक दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, एक मिनट रुक जाइए।
ये देखिए दिया है, ऐसे दिया है, एक कैपेसिटर यहाँ है, एक कैपेसिटर यहाँ है, एक कैपेसिटर यहाँ है, एक कैपेसिटर यहाँ है, इस प्रकार से दिया है। और कहा आपसे जा रहा है कि ए और बी के बीच का आप क्या करिए, इक्विवेलेंट फाइंड करिए। ए और बी के बीच का आपको इक्विवेलेंट फाइंड करना है, ध्यान दीजिएगा, ए और बी के बीच का आपको इक्विवेलेंट फाइंड करना है। मतलब ये, ये कैपेसिटर है, एक कैपेसिटर ये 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 है। तो कहा यह जा रहा है कि ए और बी के बीच का आप इक्विवेलेंट फाइंड करें, कैसे होगा ए और बी के बीच का इक्विवेलेंट। तो देखिए जिन दो पॉइंट के बीच में कोई कैपेसिटर और रजिस्टर नहीं है उनको जोड़ दो। देखो क्या इनके और इनके बीच में कोई कैपेसिटर या रजिस्टर है? नहीं है, तो इनको जोड़ दीजिए। इनके और इनके और इनके बीच में क्या कोई कैपेसिटर या रजिस्टर है? नहीं है। तो जिन दो पॉइंट के बीच में कोई कैपेसिटर या रजिस्टर नहीं है उनको आप जोड़ दें, उनको आप जोड़ दीजिए। तो चलिए आइए देखते हैं कि क्या इन दोनों पॉइंटों के बीच में कोई कैपेसिटर है? नहीं, तो इनको आप जोड़ देंगे तो ऐसे जुड़ेगा, ये देखिए ऐसे जुड़ गया। देखिए क्या इनके और इनके इनके बीच में है? नहीं है, तो इसका मतलब ये सब आके यहाँ मिलेंगे। ठीक है, ये देखिए ये भी, ये भी पॉइंट और ये भी पॉइंट सब यहाँ आके मिलेगा। तो यहाँ मिलने का मतलब क्या हो गया, ये देखिए ऐसे ये कैपेसिटर हो गया, ऐसे हो गया, ऐसे हो गया, ऐसे हो गया, ये देखिए कैपेसिटर हो गया, कैपेसिटर हो गया, और यही ऐसे हो गया, यानी ये सी, ये सी। अब देखिए क्या कहने का मतलब है, एक कैपेसिटर ये है, ये तीनों कैपेसिटर आपस में पैरेलल हैं, बोलिए भाई पैरेलल हैं, और ये दोनों कैपेसिटर आपस में पैरेलल हैं, बोलिए पैरेलल हैं। ये देखिए दोनों आपस में पैरेलल हैं, ये तीनों आपस में पैरेलल हैं। तो इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब क्या हो गया, ये देखिए सी, यानी ये क्या हो गया सी थ्री सी, और ये देखिए टू सी हो गया, हो गया कि नहीं, सी थ्री सी और ये टू सी हो गया। तो सी थ्री सी और टू सी हो गया। तो अगर सी थ्री सी और टू सी हो गया, अब ये बताइए ये तीनों किसमें हो गया, ये ध्यान दीजिए, ये तीनों सीरीज में हो गए। तो भाई ये तीनों किसमें हो गए, सीरीज में हो गए। तो सीरीज में हो गए तो इसका मतलब one by C S equal to one by C plus one by three C plus one by क्या हो गया, टू सी हो गया। One by C plus one by three C plus one by two C हो गया। अब चलिए जरा इनका एलसीएम लिया जाए। एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा, सिक्स सी, छः दो तीन, यानी सी एस इक्वल टू क्या हो जाएगा, सिक्स सी अपॉन छः तीन नौ दो ग्यारह। ये देखिए इनका इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस हो जाएगा, यानी C S equal to six C upon क्या इलेवन। ये देखिए इनका इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस हो जाएगा। ठीक है, तो पहला मेथड हो गया ये जोड़ दो मेथड, इसको ध्यान देना। फिर दूसरा देखिए Wheatstone bridge. Wheatstone bridge भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए व्हीट स्टोन ब्रिज देख लेते हैं कैसा होता है व्हीट स्टोन ब्रिज।
चलिए व्हीट स्टोन ब्रिज देख लेते हैं कैसा होता है व्हीट स्टोन ब्रिज। चलिए भाई देखिए व्हीट स्टोन ब्रिज क्या है, कैसे होता है। देखो बेटा व्हीट स्टोन ब्रिज में चार पांच प्रकार के कैपेसिटर या रजिस्टर दिखते हैं, मतलब रजिस्टर भी हो सकता है, कैपेसिटर भी हो सकता है, ठीक है। तो चार या पांच प्रकार के दिखते हैं। जैसे कैसे कहने का मतलब है क्या, कुछ भी हो सकता है, मैं रजिस्टर या कैपेसिटर कुछ भी बना सकता हूं, हम लोग कुछ भी बना सकते हैं। ये देखिए, ये मान लीजिए ये कैपेसिटर हो गया, ये भी कैपेसिटर हो गया, ये भी कैपेसिटर हो गया, ये भी कैपेसिटर हो गया। देखिएगा ये व्हीट स्टोन ब्रिज है, ये व्हीट स्टोन ब्रिज नहीं होगा। जैसे कई बच्चे इसको भी व्हीट स्टोन ब्रिज मान लेते हैं, ये ध्यान दीजिएगा ये व्हीट स्टोन ब्रिज नहीं होगा, ये व्हीट स्टोन ब्रिज नहीं होगा, इसको व्हीट स्टोन ब्रिज हम नहीं कहेंगे, मतलब ये व्हीट स्टोन ब्रिज आपका ये नहीं कहा जाएगा, ये व्हीट स्टोन ब्रिज नहीं होगा कभी भी। तो व्हीट स्टोन ब्रिज में अपोजिट दो कॉर्नर के बीच में इनपुट होना चाहिए और विपरीत दो कॉर्नर के बीच में पांचवा कैपेसिटर होना चाहिए। तो मान लीजिए इसका नाम P है, इसका नाम Q है, इसका नाम R है, इसका नाम S है, ये A point है, ये B point है, A point है, ये B point है। तो यहां क्या होता है, P by Q equal to R by S होता है। ये देखिए P by Q equal to क्या होगा, R by S। अगर P by Q equal to R by S होता है तो ये देखो ये A point और B point का, A point और B point का पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा, जीरो होगा, यानी V A minus V B हो क्या होगा, जीरो होगा। V A minus V B equal to क्या हो जाएगा, यानी A और B point का पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा। देखिए A और B point का जो पोटेंशियल डिफरेंस है यानी V A minus V B वह क्या होगा, जीरो होगा। ठीक है, तो जब A और V A minus V B zero होगा, there is no charge और करंट थ्रू द क्या C five, there is no charge और current through C five. C five से कोई भी चार्ज या करंट फ्लो नहीं करेगा, मतलब जो पांचवा कैपेसिटर या रजिस्टर है उसमें कोई भी चार्ज क्या है फ्लो नहीं करेगा। देयर इज नो चार्ज और करंट थ्रू सी फाइव। ठीक, अब बाकी आपका क्या हो जाएगा, ये P और Q series में हो जाएगा, R और S series में हो जाएगा, फिर बाकी इसमें क्या करेंगे हम पैरेलल में कर लेंगे, कर लेंगे कि नहीं। तो इस प्रकार से देखिए व्हीट स्टोन ब्रिज को हम सॉल्व करेंगे, ये ध्यान रहे, इस प्रकार से व्हीट स्टोन ब्रिज को सॉल्व करेंगे। फिर अब देखो इसमें ये तो हो गया, देयर इज नो करंट। <clears throat> अब कैसे इसमें और क्या क्वेश्चन कैसे बन सकते हैं, एक दो क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर ली जाए, ज़्यादा नहीं, एक दो क्वेश्चन के। देखिए भाई सबसे पहली चीज़ ये ध्यान दीजिए, ये, ये आपका क्या दिया गया है, इस प्रकार से देखिए ऐसे, ये यहाँ पे कैपेसिटर दिए गए हैं, ऐसे ही एक कैपेसिटर दिया गया है, ये देखिए कैपेसिटर दिया गया है और ये ए दिया गया है और ये बी दिया गया है। कहा जा रहा है कि ए और बी के बीच का आप क्या है, इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस फाइंड करिए। देखिए ए और बी के बीच का, तो देख लेते हैं कि कहीं क्या, अ, व्हीटस्टोन ब्रिज बनने की संभावना लग रही है। तो ये देखो P by Q equal to R by S, देखिए देखिए ध्यान दीजिए, P by Q equal to R by S. तो ये बताओ क्या बीच वाले कैपेसिटर से कोई चार्ज या करंट कुछ फ्लो करेगा? कुछ नहीं फ्लो कर रहा है। फिर similarly P by Q equal to, ये देखो आर बाई एस, भाई समान कैपेसिटर है, सारे कैपेसिटेंस जो हैं वो क्या हैं, समान हैं, सी सी हैं सब। तो ये देखो जब सब सी सी हैं तो P by Q equal to R by S, तो ये देखिए बीच वाले से कोई चार्ज या करंट का फ्लो क्या है, नहीं करेगा। भाई बीच वाले से कोई चार्ज या करंट का फ्लो क्या है, नहीं होगा। अब क्या हो जाएगा, ये देखो ये दोनों सीरीज में, ये दोनों सीरीज में बाकी सब यहाँ पे क्या हो जाएँगे, पैरेलल हो जाएँगे। ये दोनों सीरीज में, ये दोनों सीरीज में बाकी सब यहाँ पे क्या हो जाएँगे, पैरेलल हो जाएँगे। देखिए ये दोनों सीरीज में, ये दोनों सीरीज में, ये दोनों सीरीज में, बाकी ये, ये और ये सब क्या हो गया, पैरेलल में हो गया। बोलो भाई ये सब क्या हो जाएगा, पैरेलल में हो जाएगा। तो पैरेलल में होने का मतलब कैसे कर लेंगे, क्या चीज कर लेंगे, ये देखिए सी और सी सीरीज में कितना हो जाएगा, ये सी बाई टू हो जाएगा। और ये देखो ये सी और सी सीरीज में कितना हो जाएगा, सी बाई टू हो जाएगा। ये सी और सी सीरीज में कितना हो जाएगा, सी बाई टू हो जाएगा। अब तीनों पैरेलल का मतलब सी पी इक्वल टू कितना हो जाएगा, थ्री सी बाई टू हो जाएगा। ये देखिए तीनों पैरेलल का मतलब C P equal to three C by कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। ठीक है, इस प्रकार से हम कर लेंगे। अब यही देखिए अगर ऐसा आता है तो इसका कैसे कॉम्बिनेशन हम निकालेंगे। देखिए बहुत सिंपल क्वेश्चन आएगा, बहुत कठिन नहीं, ये ध्यान दीजिए। यही ऐसा इस प्रकार से आता है। ये देखिए ये कैपेसिटर दिया है, ये कैपेसिटर दिया है, देखो इस प्रकार से ये कैपेसिटर दिया है। करा अगर ऐसे होता है तो कैसे होगा, ये देखिए ए दिया गया है और ये क्या दिया गया है, बी दिया गया है। तो ए दिया गया है, बी दिया गया है। अगर इस प्रकार से कैपेसिटर दिया है तो इनका हम कॉम्बिनेशन कैसे निकालेंगे, कॉम्बिनेशन कैसे हम फाइंड करेंगे। देखिए ए और बी के बीच का हमको इक्विवेलेंट फाइंड करना है। भाई ए और बी के बीच का हमको इक्विवेलेंट फाइंड करना है। तो आप देख रहे हैं इनको आप ऐसे कर सकते हैं कि जो जंक्शन है, जो पॉइंट है, उनको आप नंबरिंग कर सकते हैं। जैसे ध्यान दीजिए, जो जंक्शन है, जो पॉइंट है, उनको आप नंबरिंग कर सकते हैं। नंबरिंग करने का मतलब ये देखिए वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया और ये फोर हो गया। जो जंक्शन है, जो पॉइंट है, उनको आप नंबरिंग कर सकते हैं। अब यहाँ से देखिए चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन है, एक इसमें है और एक इसमें है। तो ये देखो ये ए पॉइंट हो गया, ये ए पॉइंट हो गया। तो यहाँ से डिस्ट्रीब्यूशन है, ये देखिए एक कैपेसिटर इधर आया है और एक से ये मतलब एक से तीन आया है, ये ये वन है। फिर एक से देखो दो भी आया है, ये देखो दो भी आया है। देखिए एक ही से तो दोनों निकले हुए हैं, एक से आपका दो भी निकला है और <clears throat> एक ही से आपका तीन भी निकला हुआ है, निकला हुआ कि नहीं। फिर ये देखो दो और चार भी आपस में जुड़े हुए हैं, ये देखिए दो और चार भी आपस में जुड़े हुए हैं, ये देखिए दो और चार, तीन और चार भी आपस में जुड़े हुए हैं, ये देखिए तीन और चार भी आपस में जुड़े हुए हैं, तीन और चार भी आपस में, और दो और तीन भी आपस में जुड़े हुए हैं, ये देखिए दो और तीन भी आपस में जुड़े हुए हैं, देखो भाई दो और तीन भी आपस में जुड़े हुए हैं, यानी P by Q equal to R by S, यानी P by Q equal to R by क्या यस, ये लग रहा है। तो क्या बीच वाले से कोई चार्ज या करंट का फ्लो होगा? नहीं होगा। तो इसका मतलब सी और सी सीरीज में कितना हो गया, ये देखो सी और सी सीरीज में कितना हो जाएगा, सी बाई टू हो जाएगा, और ये सी और सी सीरीज में कितना हो जाएगा, सी बाई टू हो जाएगा। और ये देखिए सी बाई टू और सी बाई टू पैरेलल में, यानी सी बाई टू और सी बाई टू पैरेलल में सी पी इक्वल टू कितना हो जाएगा, C, C by O T, C by two parallel में सी पी इक्वल टू कितना हो जाएगा, सी हो जाएगा। C by two plus C by two यानी सी पी इक्वल टू कितना हो जाएगा, सी हो जाएगा। ठीक है भाई, तो क्यों इस तरह की बातें समझ में आ रही हैं आप लोगों को? बोलिए भाई। अब देखिए इसी में अनबैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज कैसे करते हैं, ये ध्यान दीजिए। अनबैलेंस्ड, अनबैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज का कॉम्बिनेशन कैसे निकालेंगे, अनबैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज, ठीक है, अनबैलेंस्ड व्हीटस्टोन, ठीक है भाई। चलिए भाई, अनबैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज का कैसे हम फाइंड करेंगे, क्या चीज हम देखेंगे, चलिए देखते हैं। Unbalanced Wheatstone bridge, unbalanced Wheatstone bridge का मतलब क्या है, अनबैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज का मतलब क्या है, कैसे है, इसमें P by Q not equal to R by S होगा, P by Q not equal to R by S होगा। जैसे क्या कहने का मतलब, मान लीजिए ऐसे इस प्रकार से है, ये देखिए ये P दिया है, चाहे रेजिस्टेंस में हो, ये S दिया है और ये आपका G दिया है। तो यहां ध्यान दीजिएगा P by Q equal to not equal to R by S, और ये क्या है, V A minus V B जो है नॉट इक्वल टू जीरो होगा। इसका मतलब क्या है, ए बी से करंट का फ्लो होगा, current flow through the A B, यानी क्या मतलब है, current flow through A B, जो ए बी होता है उस ए बी से करंट का फ्लो होता है, current flow through A B, यानी जो ए बी है उस ए बी से करंट का फ्लो होता है। भाई देख रहे हो ए बी को, ए बी से करंट का क्या होता है, फ्लो होता है, यानी करंट फ्लो थ्रू ए बी, ये जो ए बी दिया गया है इस ए बी से करंट का क्या है, फ्लो हो रहा है। और इसमें P by Q not equal to R by S है, पी बाई क्यू जो है आर बाई एस के बराबर नहीं है। देखिए P by Q not equal to R by S है, और current flow through A B, A B से करंट का क्या हो रहा है, इसमें फ्लो हो रहा है। बात समझ रहे हैं ना, ठीक है। अब इनका इक्विवेलेंट कैसे आप निकालेंगे, देख लीजिए इनका इक्विवेलेंट के लिए एक स्टार डेल्टा रूल होता है, बड़ा सिंपल होता है, उससे हम देखते हैं कि क्या है, कैसे कहने का मतलब है। जैसे मान लीजिए कोई भी ये रेजिस्टेंस दिया है, ये देख लीजिए, कोई भी रेजिस्टेंस दिया है, ये देखो ये टेन ओम है, ये फाइव ओम है, ये फाइव ओम है, ये टेन ओम है और ये आपका क्या है, फाइव ओम है। ये ए दिया गया है और ये बी दिया गया है। कहा यह जा रहा है कि ए और बी के बीच का इक्विवेलेंट आप फाइंड करिए। तो पहले चेक कर लेते हैं कि ये व्हीटस्टोन ब्रिज फॉलो कर रहा है कि नहीं। तो ये देखो P by Q equal to R by S है क्या? नहीं है। हमेशा ऐसे करना, टेन बाई फाइव ये अपॉन ये मत कर देना। तो क्या P by Q R by S not equal to है कि नहीं? मतलब P by Q जो है आर बाई एस के बराबर नहीं है। <clears throat> देखिए P by Q not equal to R by क्या है, एस है। तो इसका मतलब हम यहां पर व्हीटस्टोन ब्रिज क्या है अप्लाई कर सकते हैं, व्हीटस्टोन ब्रिज हम फॉलो कर सकते हैं। तो ये देखिए व्हीटस्टोन ब्रिज यहां पे हम लोग फॉलो कर सकते हैं, क्या है कैसे है। तो चलो भाई व्हीटस्टोन ब्रिज फॉलो कर सकते हैं। अब देखिए इनमें क्या है, इन तीनों पॉइंटों को मिला दीजिए, ये पॉइंट, ये पॉइंट और ये पॉइंट, इन तीनों पॉइंटों को मिला दो भाई। इसको देख लीजिए, इसको देख लीजिए और इसको देखिए, इन तीनों पॉइंटों को मिला दीजिए। तो इन तीनों पॉइंटों को मिला देंगे तो ये देखिए कैसे आ जाएगा। देखिए इन तीनों पॉइंटों को मिला दिए, तीनों पॉइंटों को मिला के तीन नए रेजिस्टेंस बना लीजिए, R one, R two, R three. ये देखिए तीन नए रेजिस्टेंस बना दीजिए। ये देखिए तीनों है ना, स्टार डेल्टा रूल में क्या है कैसे है, अनबैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज। केवल अनबैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज में ही आप इसको अप्लाई कर पाएंगे और किसी में आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो क्या करिए, इन तीनों पॉइंट को, ये पॉइंट, ये पॉइंट और ये पॉइंट, इनको मिला दीजिए। अब देखिए आर वन की वैल्यू क्या होगी, R one, R two, R three. ये जो नया रेजिस्टेंस आपने माना है, आर वन माना है, are to माना है, आर थ्री माना, इनकी वैल्यू क्या होगी। तो चलो देखो आर वन की वैल्यू क्या होगी, ये देखते हैं। आर वन इक्वल टू, देखिए भाई आर वन, आर वन जो है अगल बगल वाले रेजिस्टेंस का प्रोडक्ट होगा। ये देखिए ये जो आजू बाजू के रेजिस्टेंस हैं इनका प्रोडक्ट होगा। आजू बाजू के रेजिस्टेंस का मतलब क्या हो जाएगा, टेन इंटू फाइव अपॉन, ये देखिए फिर ये आर वन क्या है, आजू बाजू और ये देखिए जो बचा है काजू कह लीजिए इसको, <clears throat> इनका सम है टेन फाइव और फाइव का ये क्या होगा, सम होगा। तो ये देखो ऐसे हो गया ten plus five plus five हो जाएगा, यानी पचास अपॉन कितना हो जाएगा बीस, और ये देखिए फाइव बाई क्या हो गया, टू ओम हो गया। फिर are to की वैल्यू भी इसी प्रकार से देखिए, are to क्या हो गया, ये देखिए are to आजू बाजू के रेजिस्टेंस का प्रोडक्ट, ये देखिए आजू बाजू अगल बगल के रेजिस्टेंस का क्या हो गया, प्रोडक्ट हो गया। तो अगल बगल में कितना है, दस इंटू पाँच है अपॉन फिर वही दस पाँच और ये पाँच, इनका सम हो जाएगा, दस पाँच और पाँच का सम हो जाएगा, यानी फाइव बाई टू ओम ये भी आ जाएगा। फिर देखिए आर थ्री क्या हो जाएगा भाई, आर थ्री, आर थ्री जो हो जाएगा आजू बाजू के रेजिस्टेंस का प्रोडक्ट। बोलो भाई आर थ्री क्या हो जाएगा, आर थ्री जो है आजू बाजू के रेजिस्टेंस का प्रोडक्ट, आजू बाजू के रेजिस्टेंस का प्रोडक्ट का मतलब क्या, पांच इंटू पांच अपॉन पाँच इंटू पाँच अपॉन यानी फाइव इंटू फाइव अपॉन क्या हो जाएगा, five plus five plus ten equal to पच्चीस अपॉन इक्वल टू पच्चीस अपॉन कितना, यानी पच्चीस अपॉन क्या बीस, ये तो होगा पच्चीस अपॉन बीस का मतलब क्या हो गया, फाइव अपॉन फोर ओम हो गया, हो गया कि नहीं। तो ये देखिए क्या आपने आर वन, are to और आर थ्री की वैल्यू निकाल ली। बोलो भाई इस कॉन्सेप्ट से R one, R two, R three की वैल्यू निकाल ली। आर वन क्या है, ये देखिए आजू बाजू के रेजिस्टेंस का प्रोडक्ट अपॉन आजू बाजू और ये तीसरे का सम। आर थ्री क्या है, आजू बाजू के रेजिस्टेंस का प्रोडक्ट और अपॉन तीसरे का सम। Are to क्या है, आजू बाजू के रेजिस्टेंस का प्रोडक्ट अपॉन आजू बाजू और तीसरे का क्या सम। तो इस तरह से R one, R two, R three की वैल्यू आपने निकाल ली। तो जब R one, R two, R three की <clears throat> value निकाल ली तो अब बताइए क्या होगा इसमें। इसमें अब क्या है, इन सबको ये जो आजू बाजू वाले थे इनको आप हटा दीजिए, ये देखिए इनको हटा दीजिए, ये देखिए इनको हटा दीजिए, ये देखिए इनको आप हटा दें, ये देखिए हट गया। अब हट गया तो ये देखिए किस तरह से आ गया, बहुत ही सिंपल में आ गया। मतलब are to की वैल्यू कितनी है, फाइव बाई टू है, ये आपका कितना है फाइव बाई टू है, ये आपका कितना है फाइव बाई फोर है। बहुत ही सिंपल में आ गया, देखिए आ गया कि नहीं। अब क्या लग रहा है, ये दोनों सीरीज में लग रहा है, ये दोनों सीरीज में लग रहा है, फिर ये और ये पैरेलल में लग रहा है, और इसके साथ क्या आ रहा है, सीरीज में आ रहा है। क्यों, ये तो आ रहा है। तो चलो भाई इसको देख लेते हैं, ये क्या हो गया आपका, ये आपका हो गया फाइव बाई टू, और फाइव बाई टू और फाइव सीरीज में कितना हो जाएगा, पाँच दूनी दस, पाँच पंद्रह। ये देखिए ये क्या हो गया, ये आपका हो गया फिफ्टीन अपॉन टू ओम हो गया। बोलो भाई फिफ्टीन अपॉन टू ओम हो गया कि नहीं, ठीक है, फाइव बाई टू और फाइव। और ये देखिए फाइव बाई फोर और टेन कितना हो गया, ये आपका देखिए ये आपका हो जाएगा फाइव बाई फोर और टेन, फोर्टी फाइव बाई कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं। अब ये बताओ ये दोनों सीरीज पैरेलल हो गए, तो ये दोनों पैरेलल हो गए तो पैरेलल में क्या हो जाएगा बताइए, one by R P equal to क्या, फिफ्टीन दो ऊपर चला गया प्लस फोर्टी फाइव फोर ऊपर चला गया, यानी फोर्टी फाइव एलसीएम हुआ, छः हो गया, और ये क्या हो गया चार, यानी आर पी इक्वल टू क्या हो जाएगा forty five by ten ohm हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं, R P equal to forty five by ten. ये देखिए इस प्रकार से ऐसे ये हो गया, यानी फाइव बाई टू हो गया ये, और ये क्या हो जाएगा फोर्टी फाइव बाई टेन हो गया। अब बताइए दोनों क्या हैं, सीरीज में हैं ये दोनों। अरे भाई फाइव बाई टू और फोर्टी फाइव बाई टेन सीरीज में है, सीरीज में है तो आर एस इक्वल टू क्या हो गया, five by two forty five by ten. देखिए टेन आया, दो से पाँच पच्चीस, पैंतालीस, पैंतालीस और पच्चीस कितना हो गया, सत्तर अपॉन दस, यानी क्या हो जाएगा सात ओम। ठीक है, ये सेवन ओम हो जाएगा। ठीक है ना, तो इस तरह से अनबैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज को आप ऐसे सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, अनबैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज को। ठीक है, तो ये दूसरे टाइप का हो गया। अब तीसरा देखते हैं शॉर्ट सर्किट। तीसरा देखते हैं शॉर्ट सर्किट। शॉर्ट सर्किट वाला भी बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ये देखिए शॉर्ट सर्किट, चलो भाई तीसरा देख लेते हैं शॉर्ट सर्किट। शॉर्ट सर्किट को कैसे पहचानेंगे जरा इसको देख लीजिए। देखिए इस प्रकार से ये कैपेसिटर दिया है, ये कैपेसिटर दिया है और ये इन दोनों के बीच में इस तरह से ये कनेक्टिंग वायर्स हैं। ये पॉइंट ए दिया गया, ये पॉइंट बी दिया गया। ये देखिए इन दोनों के बीच में ये कनेक्टिंग वायर्स दिया गया है। ये देखिए इन दोनों के बीच में कनेक्टिंग वायर्स, इस प्रकार से इन दोनों के बीच में कनेक्टिंग वायर्स दिया गया है। कहा यह जा रहा है कि ए और बी के बीच का इक्विवेलेंट आप फाइंड करिए। ठीक है भाई, ए और बी के बीच का आप क्या फाइंड करें, इक्विवेलेंट फाइंड करें। मतलब ए दिया गया है, बी दिया गया है, इनके बीच का आप इक्विवेलेंट फाइंड करें ए और बी का। तो देखिए ए और बी के बीच के इक्विवेलेंट का मतलब क्या होता है, कैसे होता है। यहां पर ये देखो, ये एक प्लेन वायर दिया गया है, तो जहां भी ऐसे प्लेन वायर आए, ठीक है, तो वहां समझना कि शॉर्ट सर्किट होने की संभावना ज्यादा है और वहां विचार करिएगा, ध्यान दीजिएगा। इसको सोचने के दो तरीके हैं। एक तो आप ये सोचिए कि प्लेन वायर का रेजिस्टेंस काफी कम होता है और चार्ज और करंट जो है हमेशा लेस रेजिस्टेंस पाथ को फॉलो करना चाहता है। कोई भी होता है दुनिया में, कहीं भी होगा, वहां जो सड़क सबसे स्मूथ हो वहां से जाना पसंद करता है, भले ही थोड़ा ज्यादा समय लगे, भले ही लंबी दूरी हो। तो ऐसे ही याद रखिएगा, करंट हमेशा क्या करता है, जो सबसे लेस रेजिस्टेंस पाथ होता है उसको फॉलो करता है। अब मान लीजिए यहां से करंट इस प्रकार से ऐसे जा रही है, देखिए ऐसे करंट जा रही है, ऐसे करंट जा रही है और यहां पर ये आ गया, आ गया कि नहीं, ऐसे आ गया। तो अब ये देखिए ये इसमें कुछ नहीं है तो लेस रेजिस्टेंस पाथ है, तो इधर ना फ्लो करके वह इधर ही से आपस में क्या, इधर ही से वह निकल जाएगी। जब इधर से निकल जाएगी तो बताइए इसमें कोई करंट नहीं है तो इसका कोई मतलब होगा? कोई मतलब नहीं होगा, वह फालतू में दिया है। तो यही आपका शॉर्ट सर्किट है, मतलब वह शॉर्ट सर्किट पाथ क्या है वह, अब देखिए शॉर्ट पाथ अपना अपनाकर वह क्या है, इसको शॉर्ट सर्किट कर दिया। शॉर्ट सर्किट का मतलब उसमें कोई करंट ही नहीं है। अब ये बताइए ये किस प्रकार से हो गया, ये आपका इस प्रकार से हो गया, ये देखिए ऐसे, ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया, ये सी हो गया। अब बताओ ए और बी हो गया तो ये सी और ये सी, मतलब ये सी और ये सी दोनों किसमें हो गए, सीरीज में हो गए।
बोलिए अगर दोनों सीरीज में हो गए तो इसका मतलब one by C S equal to one by C plus one by C, या सी एस इक्वल टू क्या हो जाएगा, सी बाई टू हो गया। बताइए भाई C S equal to C by two हो गया कि नहीं? देखिए सी और सी सीरीज में, यानी सी एस इक्वल टू कितना हो जाएगा, ये सी बाई टू हो जाएगा। ये देखिए C S equal to C और सी सीरीज में C S equal to C by two हो जाएगा। तो ये शॉर्ट सर्किट का फॉर्म हो गया। किसका हो गया भाई? शॉर्ट सर्किट का फॉर्म हो गया। अब इसी पे देख लीजिए एक और क्वेश्चन का प्रैक्टिस कर लेते हैं। जैसे ये आपका कह रहा है, ऐसे ये देखिए कहा जा रहा है, ये कैपेसिटर दिया गया, ये कैपेसिटर दिया गया है, ये ए दिया गया है और ये बी दिया गया है। कहा यह जा रहा है कि ए और बी के बीच का इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस आप फाइंड करें। ए और बी के बीच का इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस आप फाइंड करें, क्या होगा ए और बी के बीच में। तो ये देखिए बच्चों, ए और बी के बीच का इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस क्या है। तो यहां से ये देखो करंट ऐसे निकलेगा, ऐसे निकलेगा करंट, देखिए करंट यहां से ऐसे निकलेगा। तो जब करंट यहां से निकलेगा तो इसके दो पाथ करंट के होंगे। देखिए देखिए करंट यहां से निकल रहा है, तो एक पाथ तो करंट का आपका ये हो जाएगा, ठीक है। अब यहां से देखिए, यहां से वह इधर नहीं जाएगा, क्योंकि देखिए लेस रेजिस्टेंस पाथ इधर है। ये देखो ये लेस रेजिस्टेंस पाथ है, है कि नहीं भाई, इधर वाला जो है वो लेस रेजिस्टेंस पाथ है। तो अगर इधर वाला लेस रेजिस्टेंस पाथ है तो यहीं से देखिए वह लेस रेजिस्टेंस पाथ में ऐसे होते हुए, ऐसे होते हुए, ऐसे होते हुए, ऐसे होते हुए, ऐसे होते हुए आ जाएगा भाई लेस रेजिस्टेंस पाथ में। बोलो भाई लेस, लेस रेजिस्टेंस पाथ में इस तरह से होते हुए आ जाएगा। अब बताओ क्या इसमें कोई चार्ज या करंट फ्लो करेगा? नहीं, इसमें कोई चार्ज या करंट फ्लो नहीं करेगा। बोलो भाई कोई चार्ज या करंट फ्लो नहीं करेगा, इसका मतलब ये दोनों आपस में क्या हो गया, पैरेलल हो गया। बोलो भाई ये दोनों आपस में क्या हो जाएगा, ये पैरेलल हो जाएगा। ये देखिए ये वाला कैपेसिटर और ये वाला कैपेसिटर, ये दोनों आपस में क्या हो जाएगा, पैरेलल हो जाएगा। तो जब ये दोनों आपस में पैरेलल हो गया, इसका मतलब क्या हो जाएगा ये बताइए। अगर ये दोनों आपस में पैरेलल हो जा रहा है, ये देखिए ये सी हो गया और ये सी हो गया, ये दोनों आपस में पैरेलल हो जा रहे हैं। तो ये देखिए अगर आपस में दोनों पैरेलल हो जा रहा है तो सी पी इक्वल टू कितना हो जाएगा, सी और सी आपस में पैरेलल का मतलब टू सी हो गया। बोलो भाई सी और सी आपस में पैरेलल का मतलब क्या हो गया, टू सी। तो इस तरह से ये शॉर्ट सर्किट वाला होता है, ठीक है। अब फोर्थ देख लेते हैं सिमेट्री मेथड। सिमेट्री मेथड क्या है, कैसे है, चलिए भाई सिमेट्री मेथड, सिमेट्री मेथड भी बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए फोर्थ देखिए सिमेट्री मेथड।
चलो भाई, सिमेट्री मेथड क्या है, कैसे है, उसको देखते हैं। बच्चों आप लोग जानते हो सिमेट्री मेथड, देखिए नाम से स्पष्ट है, यहाँ पे कैपेसिटर और रजिस्टर जो होंगे वह सारे क्या हैं, मतलब कैपेसिटर और रजिस्टर, इनकी मात्रा खूब ढेर सारी होगी। हाँ, लेकिन अगर हम इनको फोल्ड करते, इनको मोड़ते हैं अगर हम, तो ये सारे सिमेट्री, जैसे किताब नहीं होती है, उस किताब की तरह ही एकदम बंद हो जाएँगे और सारे पेज एक दूसरे को कवर कर लेंगे, सब एक दूसरे को कवर कर लेगा। वही क्या है, सिमेट्री मेथड कहलाता है, सारे पेज एक दूसरे को कवर कर लेंगे। तो देखिए सिमेट्री मेथड में कैसे क्या होता है, एक क्वेश्चन से समझते हैं। क्वेश्चन ये दिया है, ऐसे देखिए इस प्रकार से हम समझ रहे हैं। ये देखिए एक हेक्सागन दिया है और इसमें किस प्रकार से रजिस्टर या कैपेसिटर लगे हुए हैं, चाहे कुछ भी लगा हुआ है, चाहे कैपेसिटर आपका लगा हुआ है, चाहे आपका रजिस्टर लगा हुआ है। ये देखो इस प्रकार से है, ये देखो इस प्रकार से लगा हुआ है, ये ए दिया गया है और ये बी दिया गया है। तो आपको ए और बी के बीच का आपको इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस क्या है फाइंड करना है। देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, ए और बी के बीच का आपको इक्विवेलेंट क्या है कैपेसिटेंस फाइंड करना है। ये देखिए ए दिया गया, ये बी दिया गया है, तो ए और बी के बीच का इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस फाइंड करना है। तो ये देखिए ए और बी के बीच का इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस फाइंड करना है। तो हम क्या करेंगे, इस बी को इस तरह से ऐसे उठाएँगे और फिर ले जाके ए पे हम क्या है रख देंगे। ये देखिए बी को हम इस तरह से ले जाएँगे, उठाएँगे और ए पे हम ले जाके रख देंगे, रख देंगे तो ये देखिए ऐसे हो गया, ऐसे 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 बीच से फोल्ड करेंगे कि नहीं, देखिए बीच से हम फोल्ड करेंगे, तो जब बीच से फोल्ड करेंगे तो ये इसको कवर कर लेगा, ये इसको कवर कर लेगा, ये इसको कवर कर लेगा, ये इसको कवर कर लेगा और ये इसको कवर कर लेगा। बताइए भाई कवर कर लेगा कि नहीं? ठीक है, तो अगर हम बीच से फोल्ड कर लेते हैं तो क्या सब सिमेट्रिकली हो जा रहे हैं कि नहीं? तो अब ये देखिए अगर हम वर्टिकली फोल्ड करते हैं तो जो ज्वाइंट होता है उसको हॉरिजॉन्टली तोड़ देते हैं। यानी क्या कहने का मतलब है, यदि सिस्टम को, सिस्टम को वर्टिकली, ये देखिए वर्टिकली फोल्ड करते हैं, ये देखिए सिस्टम को अगर वर्टिकली फोल्ड करते हैं तो ज्वाइंट को हॉरिजॉन्टली तोड़ देते हैं। यानी जो ज्वाइंट होता है, ये देखिए ज्वाइंट को हॉरिजॉन्टली, यानी क्या कहने का मतलब है, हॉरिजॉन्टली तोड़ देते हैं। ये देखिए यदि सिस्टम को वर्टिकली फोल्ड करते हैं, जैसे इस तरह से बी को हम ए पे रख रहे हैं, सिस्टम को अगर हम वर्टिकली तोड़ रहे हैं तो याद रखिएगा ज्वाइंट को हॉरिजॉन्टली, देखिए ये जो ज्वाइंट होता है इस ज्वाइंट को हॉरिजॉन्टली तोड़ देते हैं। बोले भाई ज्वाइंट को हॉरिजॉन्टली तोड़ देते हैं। तो ये देखो ज्वाइंट को हमने हॉरिजॉन्टली क्या किया, तोड़ दिया। ये ज्वाइंट को हॉरिजॉन्टली हमने तोड़ दिया। तो जो ज्वाइंट होता है उस ज्वाइंट को हॉरिजॉन्टली हम क्या करते हैं, तोड़ देते हैं। ये देखिए ज्वाइंट को हॉरिजॉन्टली तोड़ देते हैं, ऐसे हो गया।
क्यों भाई, ये जो ज्वाइंट है, ज्वाइंट को हॉरिजॉन्टली हमने क्या है, तोड़ दिया। ठीक है, क्लियर है। तो ज्वाइंट को हॉरिजॉन्टली हमने क्या किया, तोड़ दिया। ये देखिए इस तरह से ज्वाइंट को हॉरिजॉन्टली हमने तोड़ दिया। ठीक है, अब क्या हो गया, कैसे क्या चीज हो गई देख लीजिए। ये बताइए, ये दोनों कैपेसिटर सीरीज में होते हैं, ये दोनों कैपेसिटर किसमें हैं, सीरीज में। ये देखिए ये दोनों कैपेसिटर किसमें हैं, सीरीज में हैं। ये दोनों कैपेसिटर क्या है, सीरीज में हैं, और इसके क्या है, ये पैरेलल है। बोलो भाई, ये दोनों कैपेसिटर सीरीज में हैं और ये दोनों कैपेसिटर सीरीज में हैं और ये इसके पैरेलल है। ठीक है, ये दोनों कैपेसिटर सीरीज में हैं और इसके ये क्या है, पैरेलल दिया गया है। ठीक है, क्यों लग रहा है कि नहीं, देखिए भाई ज्वाइंट छुड़ाने के बाद सब एकदम क्लियर हो गया, सारी चीजें एकदम क्लियर हो गई। ये दोनों सीरीज में हो गया और इसके ये क्या हो गया, पैरेलल में हो गया। यानी क्या कहने का मतलब हो गया, ये ऐसे हो गया। ये देखो सी और सी क्या हो गया, सी और सी सी बाई टू हो गया सीरीज में, हो गया कि नहीं, सी और सी सी बाई टू हो गया सीरीज में। और ये देखो ये सी और सी, ठीक है, सी बाई टू, ये देखो सी और सी, ऐसे देखिए, थोड़ा अगर दिक्कत हो तो इस तरह से आप तोड़ लिया करिए, दो तीन पार्ट में आप तोड़ लेते हैं। ये देखिए सी हो गया, सी और सी सी बाई टू हो जाएगा, और ये देखिए सी हो गया, और ये क्या हो गया, सी हो गया, और ये देखिए ये सी और सी सी बाई टू हो जाएगा, ये सी और सी सी बाई टू हो जाएगा। यानी क्या कहने का मतलब हो गया, ये देखिए इस प्रकार से ये सी और सी कितना हो गया, सी बाई टू, ये कितना हो गया, सी। अब देख लीजिए ये सी बाई टू और C three C by two हो गया, यानी इस प्रकार से देखो ऐसे, यानी क्या हो गया सी बाई टू, और ये देखो ये थ्री सी बाई टू, ये सी, ये सी, ये देखिए क्या हो गया थ्री सी बाई टू, ये सी, ये सी। अब बताइए ये तीनों सीरीज में हो जाएगा, बोलो भाई ये तीनों सीरीज में हो गया, तो अगर ये तीनों सीरीज में हो गया तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, ये तीनों सीरीज में हो गया तो one by C S equal to one by C, और ये थ्री सी बाई टू, और ये वन बाई सी, यानी थ्री सी, ये three plus two plus three, या C S equal to three C by eight हो गया। बोलो भाई थ्री सी बाई एट हो गया। अब इसको ऐसे देख लीजिए, ये क्या हो गया, ये थ्री सी बाई एट हो गया, और ये देखो बच्चों ये सी बाई टू हो गया, और ये क्या हो गया, ये थ्री सी बाई एट हो गया। अब बताइए तीनों आपस में पैरेलल हो गया, बोलो भाई तीनों आपस में पैरेलल हो गया। अगर तीनों आपस में पैरेलल हो गया तो सी पी इक्वल टू कितना हो जाएगा, three C by eight, C by two और थ्री सी बाई एट, यानी ये कितना हो गया एट, एट आ गया। ये देखिए थ्री सी, ये कितना हो गया दो से चार, four C plus three C, यानी सी पी इक्वल टू कितना हो गया, C P equal to ten C by कितना हो गया, एट हो गया। ये इसका इक्विवेलेंट हो गया। क्यों भाई हो गया कि नहीं इक्विवेलेंट? तो ये सिमेट्री मेथड हो गया। कौन सा मेथड हो गया, सिमेट्री मेथड हो गया, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है भाई।